तो अब बना रही हैं कि आज मैं बना रही हूं तो मैं नहीं करती है तो आज मैं बना रही हूं चिकन फजीता पीजा विट वाइट सॉस तकी बनती है मैं अगर मैं यह क्रीम के साथ बना रही हूं बहुत ही मज़ी का बनता है तो लंबर प्रोसेस है तो स्टार्ट करते हैं फिर आप बताते हैं आगे के इंगिजिएंस इस इवग बताती रहोंगी सबसे पहले हमने यह तेल लिया है एक खाने का चमच और फिर इसमें हम यह चिकन जो है जो हमने स्ट्रिप्स इस तरह काटके रखी है अगर आप चाहें जिस तरह आपकी मर्जी हो जिस तरह काटे तो यह मैंता है एक और लार्श पीजा और एक नॉर्मल साइज का जो रेग जो पाइस तो अलमोस अब को पता ही होगा और मैंने दो जो है पहले से बना के रखी वी दो तो सभी को पता कि बहुत ईजी सब को इतनी यूड्यूब और इतनी सस्क्राइबर सब सब को गए है सब ने सिखाया सब अपने अपने घर की रैसेपीज अपनी शेय करते तो जब मैं दालूंगी गार्लिक पाउडर अगार किसी के पास गार्लिक पाउडर अवेली है तो आप लसन का पेस्ट भी दाल सकते है एक खाने का चम्मत और इसमें जाएगा यह लाल मिर्च तो टेस्ट जितना आप खाते हैं सपाइस फजीता में फजीता थोड़ा सपैसी बनता ह यह आप तो पर और इसमें जाएगा मैंने इसमें लेशन का पाउडर विसी भी लाल मिर्च नमक और यह फ्रेश यानि फ्रेश कहरी चिली प्लेक्स यानि कुटी भी लाल मिर्च एक चमच अच्छा खासा भर के छोटा वाला वो दाला है और आप मैं इसे मिक्स करूंगी अब दो ऐसमें जाएगा यह रेट वाली ूड यह बैल पैर जिन रेड वाली रीच और अनिया थीक है ग्रीन और लाल बैर हम उड और सलाइस करके मिक्स कर दिए और इसको बस stir fry करेंगे हलका सब्सक्राइब और इसमें जाएगा दो चम्मच लेमन ज्यूस बस अब फिर इसके बाद हम इसमें मश्रूम्स एड कर लेंगे जो आपने यह कट करके बड़े बड़ रखें मुझे बड़े बड़े ही पसंद होते इसलिए मैंने इसको बड़े ही ना-गछाफ्ट कर लेंगे इसको मिक्स करेंगे पर इसके बाद में वाइट सॉस पे आती हो है वाइट सुस्थ के लिए इंग्रीटियं न्स बहुत सेंपल है और हर घर में अब अवेल होता है इसको मिक्स हरेंगे और पांच मिनट इसे और पकाएंगे प्रेसे अटा देंगे अब हम बनाने जा रहे हैं वाइट सो जिसके लिए हमें चाहिए दो चम्मच खाने का मखण और बर के ठीक और पूरी एक कब आप इसमें क्रीम डाल देंगे कर् Sun कीष्याया साइल पांडा इस विप किया हमारे हम और अपन कीष्ष्याब आप आप इसको मिक्स करेंगे नमक हतन जाये आए-डायगा जीतना deste आ चाहिए क्योंकि हम हरचीजम ही नमक दाल रहे है तो इसे आब बाद मिक्स के समय मिर्च पास च्रेकश एतल तो मैं सबस्केश की नूब्सफा जबूकर और एक दो चम्मच में सबँसिते में आइग यूगे's कीन में यू एयूजा गाड़ा यानि टेक्स्च्चुर कर से तिंहिने गाड़ा कीजिए teenager तो नग्स करते हैं। अब यह देखें यह घाड़ा होना स्टार्ट हो गया है। अब थोड़ा सा लो करना पाड़ेगा है। इसमें हम चीज एड़ करेंगे। आपने हिसाब सेट किज़ेगा कि आपको पीजे में उपर भी स्प्रिंकल करनी होती है तो इसलिए यह बहुत मज़े का एक फ्रेवर होता है आम पीजों में तो टेस्ट होता है जो केचप होता है अब इसको इस तरह बनाएंगे और फिर जो मिक्स हर्बे में थोड़ा सा उप में भी उपर से खर दूँगी मैं ऐसी तरह बनाती हूं कोई मेरी इसलिए मेरी अपनी ही बनाएवी रेसिपी है इसको मैंने किसी से वो नहीं किया और वाइट सॉस तो हर तरीके का बनता है तो आप एक कॉंबनेशन होता है वैरिशन होती इसमें आप किस तरह आप उसके सा तो या और मजीद गाड़ा हुआ है तो इसमें हमने चैड़र सीज एक उडिया लिए अबिल्कुल साही अप देखें बाद में अब यथंडा होगा तभी इसको पीज़े के उपर लगाएंगे और जो टॉपिं को पसंद आए है वो मैं कर सकते है मैं तो इस तम जो पीजा डो मैंने पहले से बनाके रखा हूँ अब बस आपके सामने इसको मैं टॉपिंग करके दिखाऊंगी यह देखी मैंने डो को सुभा ही बना के रखे रखे ता बहुत अच्छी राइस होगी मैंने पंच किया तो अंदर जा लिए तो इसमें इसमें दो बन जाएंगे अ अब इसमें मैं सॉस लगाऊंगी जो आपके सामने में बनाई थी ठीके नॉर्मल ठंडी हो गई इसको हम करके लगाएंगे अब इसमें ने सॉस लगा लिया अभी है जो हमने इसका वजीता का बनाया था घर में आप जितना पीजा बनाएं अच्छी टॉपिंग होती है अर काम से बहुत तरीके से बहुत सारी लोग खा लेते हैं वही चीजे वो लोग भी उस करते हैं अब यह वाला बना कि दो कि बहुत ही मज़ेगा बनेगा अब मेरे पास माजरेला की चीज है यह मैं दाहर रही हूँ है इसमें चैडर चीज जाएगा जो चीजों यह मैं पीजा मैक्स की एक चीज थी हां पे मिलती है यह मैं यह भी लिए थी मैंने कई यह भी दाल गते है थोड़ा टेस्ट आजाएगा और इसमें मैं दालूंगी यह जैली पहनों आपकी मरजी आप अलेफ दालें कुछ भी दालें में पास अभी जैली पहनों थी तो मैंने जैली पहनों डाल दी और मैं इसे बेक करने के लिए पंदा मिनट के लिए रख दूंगी क्योंकि मेरा इसमें प्रेंट काफी देर से हो रहा है और इस पे जो मैंने मिक्स हर्प का यह बनाया था यह थोड़ा से में स्प्रेंकल कर दूंगी और इसमें से बेक करने के लिए यह देखें पीसा बिल्कुल रेडी है और इसम बहुत ही मज़ेगा लग रहा बहुत गरम है तो कितना सॉफ बन है कि मैसे बाइट करके बताती में बहुत ही अभी बहुत ही ज्यादा गरम है यह देखें और मैंने जो चोटा रेगलर साइस का पीजा था वह मैंने इसको बेक करने के लिए रगती है तो यह उमीद है कि आपको पसंद आया होगा और इसको जरूर ट्राइ क किजए इसकी डो कितनी सॉफट ही देखिये पहीं से भी आपको क्रिपी और सॉफ यह देखे मैं से रदी किस तरह सो बना है और प्रह 2 दि खुद बनाना इसलिए ऐसनों अबाइटारिफ कर रही है इसको मासे से बहुत मज़र्द बनता है प्रश्ट का यह एक चीज की फ्लेवर है बहुत अलग होता है फजीते का अलग होता है अलग होता है अलग होता है और मैं से दोबारा बैटो हुना दो भूट लगी है यह देख लीजी है हुम् पाकिस्तानी देसी स्टाइल का प्रीजा है जो बहुत ही तरीके से बनाया गया गया है वाइट सॉस को साथ और पीजा सॉस के साथ यह बहुत ही डिफ्रेंट ने जाबरदस वलेवर के साथ इसको प्राइब कीजेगा मुझे दौा पर यातर किजेगा मेरी रेसिप पसंद तो प्लीस लाइक और शेयर जरूर कीजेगा चलती हूँ अपना ख्याल रखेगा फिर एक नई रेसिपी के साथ हाजिर होती हूँ जो अपने घर में बनाती हूँ में पिर अपना ख्याल रखेगा अल्ला हाफिस